नमस्कार सभी को, मैं आदि अरोड़ा और आपका स्वागत है pious vision पे। आज हमारे साथ बनी हुई हैं Mrs Astha Khanna जी, जो कि एक चाइल्ड साइकोलॉजिस्ट हैं। तो आस्था जी, कैसी हैं आप?
बहुत अच्छे, आप कैसे हैं?
जी, मैं भी अच्छा हूँ। तो आज हम बात करने जा रहे हैं बच्चों में mental health के बारे में। तो आस्था जी, बच्चों में mental health, सबसे पहले तो आप ये बताइए कि mental health क्या है और क्यों ज़रूरी है?
mental health एक सोशल, फिजिकल और emotional wellbeing of a person है और वो हर एक की लाइफ में बहुत इम्पॉर्टेंट है, चाहे वो छोटा बच्चा हो या कोई बड़ा व्यक्ति हो। mental health हमारी बॉडी के लिए इसलिए भी ज़रूरी है, जैसे हम अपनी बॉडी को हेल्दी रखने के लिए एक हेल्दी डाइट लेते हैं, वैसे ही अपने ब्रेन को हेल्दी रखने के लिए हमें अपने ब्रेन को मेंटली फिट रखना चाहिए।
तो जैसा कि हम लोग जानते हैं कि फ़िज़िकल हेल्थ हमारे लिए बहुत ज़रूरी होती है, बट साथ ही साथ mental health भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। लोग जो है फ़िज़िकल हेल्थ पे ज़्यादा ध्यान देते हैं और mental health को किसी ना किसी पॉइंट पे इग्नोर कर देते हैं। तो अब mental health की प्रॉब्लम तो हर एज ग्रुप में आती है, जैसे छोटा हो गया, बड़ा हो गया। जैसे अब बड़े लोगों को तो समझ आ जाता है कि उनके साथ कोई प्रॉब्लम है और इसके लिए वो डील करना भी जानते हैं, बट बच्चों में ऐसा होता है कि बच्चे नहीं समझ पाते हैं कि उन्हें कौन-कौन सी प्रॉब्लम्स हैं, उन बहुत ज़्यादा छोटे होते हैं। तो ऐसे में बच्चों के अंदर mental health से रिलेटेड क्या प्रॉब्लम्स आ सकती हैं?
सी, बच्चों की अगर mental health फिट नहीं है तो बच्चों के अंदर पैनिक, एंजाइटी, डिप्रेशन, इरिटेशन, बच्चे हर छोटी छोटी बात पे इरिटेट हो सकते हैं।
हम्म।
अपनी चीज़ें एक तो वो किसी से शेयर नहीं करते। सबसे इम्पॉर्टेंट बात बच्चों के लिए है कि वो किसी को बता नहीं पाते कि उनके अंदर चल क्या रहा है और सामने वाला कुछ और ही समझता है, पता नहीं होता।
उनको पता नहीं होता।
तो बच्चों के अंदर बहुत प्रॉब्लम्स आ सकती हैं। कुछ बच्चे डिप्रेशन में भी जा सकते हैं, सीवियर डिप्रेशन। कुछ बच्चों को पर्सनालिटी डिसऑर्डर्स भी हो सकते हैं। प्रॉब्लम्स बहुत सारी आ सकती हैं अगर उनकी mental health फिट ना रहे तो।
तो जैसा कि आप बता रहे हैं कि बच्चे बहुत ज़्यादा इरिटेट होने लगते हैं, बहुत ज़्यादा चिड़चिड़े हो जाते हैं, तो क्यों ऐसा होता है और पेरेंट्स का क्या रोल रहता है इन सब में?
पेरेंट्स का इसमें बहुत इंपॉर्टेंट रोल रहता है। See, parent is the only one जो अपने बच्चे की नर्चरिंग पे ध्यान देता है। नर्चरिंग मतलब बच्चे को पालना। अगर आपका बच्चा सही तरीके से नर्चर हो रहा है तो उसकी प्रॉपर ग्रोथ होगी, फिजिकली भी और मेंटली भी। लेकिन अगर आपके बच्चे की नर्चरिंग में कोई प्रॉब्लम है, फॉर एग्जांपल आपके बच्चे की बात आप सुनना ही पसंद नहीं करते, आपका बच्चा आपके पास आया, उसने आपसे कुछ कहने की कोशिश करी और आपने उसे आगे से क्या बोला, बेटा पाँच मिनट रुक जाओ, उसके बाद बात करते हैं। हो सकता है आप उस टाइम कोई इंपॉर्टेंट काम कर रहे हो, लेकिन ज़रूरी नहीं है, क्या पता उस टाइम आप कुछ और अनइम्पॉर्टेंट काम भी कर रहे हो, लेकिन उस अनइम्पॉर्टेंट काम की वजह से आपने अपने बच्चे को प्रायोरिटी नहीं दी और उसको पाँच मिनट रुकने के लिए कह दिया।
और कहीं ना कहीं बच्चों के माइंड में भी ये बात जो है लग जाती है कि ये सब
लग जाएगी। वो बच्चा फिर नेक्स्ट टाइम क्या करेगा, वो सोचेगा मेरे पापा ने मेरी बात सुनी ही नहीं, अब मैं किससे जाके शेयर करूं?
तो आगे से बताएगा नहीं,
अब वो आगे से आपको बताना बंद कर देगा।
बताएगा नहीं। अगर जैसे आजकल आप देखते हैं ना कि पेरेंट्स का शेड्यूल बहुत ज़्यादा बिजी है, क्योंकि working both husband and wife दोनों वर्क करते हैं, तो दोनों पेरेंट्स जब वर्क करते हैं तो बच्चे को टाइम नहीं दे पाते हैं और यहीं पे वो गलती कर जाते हैं।
हम्म। नहीं दे पाते।
तो किस तरह से मतलब अपने वर्किंग को डील करते हुए बच्चों को किस तरह से समझें कि हाँ वो मेंटली फिट नहीं है?
सी, जब आपका बच्चा आपसे कुछ कहने आ रहा है, सबसे ज़रूरी है आप उसकी बात पहले सुनें, ना कि अपना एडवाइस बच्चे को दें। हम लोग क्या कहते हैं, अरे बेटा ऐसे नहीं ऐसे, ऐसे नहीं ऐसे, अपना बोलने लगते हैं। बच्चे की बात सुनना पसंद नहीं करते, because आपको पता है आपका बच्चा या तो यूज़लेस बात करेगा या उसकी बात का कोई पॉइंट ही नहीं है। लेकिन अगर उसकी बात का कोई पॉइंट नहीं है, वो बात आपको यूज़लेस भी लग रही है, तो अपने बच्चे की बात को पेशेंटली सुनिए। Let the child speak. जितना वो बोलेगा उतना उसके मन से बातें निकलेंगी, और जब वो बातें मन से निकलेंगी और बच्चा बोलेगा तो आप उसको बहुत अच्छे से गाइड कर सकते हैं। और कोशिश ये भी हो पेरेंट्स की कि उनके जो गाइडेंस सोर्स है, बच्चे का जो गाइडेंस का सोर्स है वो पेरेंट्स या फिर टीचर्स ही रहें, क्योंकि आप अपने बच्चे के हित के लिए सोचते हैं, बच्चे के अच्छे के लिए सोचते हैं। लेकिन अगर अपने बच्चे से आप खुद बात नहीं करेंगे, आपका बच्चा किसी और से जाके शेयर करेगा, तो ज़रूरी नहीं है वो तीसरा इंसान भी बच्चे के लिए उतना ही अच्छा सोचे। वो बच्चे को कुछ और भी सिखा सकता है, कुछ मिसगाइड भी कर सकता है। आप अपने बच्चे को सही गाइड करेंगे, इसलिए इस आप ही अपने बच्चे का गाइडेंस सोर्स बनने की कोशिश करिए।
जी। जैसा कि आपने बताया कि पेरेंट्स के अलावा आपने बताया टीचर्स, तो टीचर्स का भी एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है, क्योंकि ऑब्वियसली बच्चा बहुत टाइम स्पेंड करता है स्कूल में, तो टीचर्स को किस तरह से बच्चों की mental health के बारे में अवेयर होना चाहिए कि हाँ ये बच्चे के माइंड में कुछ चीज़ें जो वो बोलते हैं उससे बच्चे के माइंड पे असर पड़ सकता है। कई बार ऐसा होता है कि नहीं देते इतना ध्यान, तो किस तरह से टीचर्स को समझना चाहिए?
टीचर्स की ऑब्जर्विंग स्किल्स बहुत अच्छी होती हैं। जब टीचर्स के पास क्लास में एक स्ट्रेंथ होती है चालीस या पचास बच्चों की, तो वो हर एक बच्चे के बारे में सब कुछ जानती है, हर एक बच्चे के माइंड को, हर एक बच्चे की एक्टिविटीज़ को समझती है। अपने बच्चों की एक्टिविटीज़ और माइंड के एक्टिविटीज़ के जो वो कर रहे हैं रिएक्शंस, उन्हीं के थ्रू टीचर को समझ जाना चाहिए कि बच्चे के अंदर क्या चल रहा है। अगर वो उनसे सॉल्व हो सकता है केस तो बहुत बेटर है वो खुद सॉल्व करें, क्योंकि बच्चे टीचर्स से भी बहुत क्लोज़ होते हैं।
अगर उनसे सॉल्व नहीं हो सकता तो बीच में या तो वो पेरेंट्स को इंक्लूड करें, या फिर आजकल सभी स्कूल्स में इसीलिए काउंसलर्स अपॉइंट किए जाते हैं कि बच्चे अपनी बात किसी से तो जाके शेयर करेंगे, तो वो बच्चों को काउंसलर्स को रेफ़र कर दें और थोड़ी सी उनकी प्रॉब्लम काउंसलर्स को बताएं कि बच्चा क्लास में कैसे बिहेव करता है। टीचर्स भी अपने बच्चों का ध्यान रखें और उन्हें किसी भी तरीके से कोई अब्यूज़िव वर्ड्स, अब्यूज़िव लैंग्वेजेस का यूज़ ना करें। कुछ भी ऐसे वर्ड्स जो बच्चे के ब्रेन में, बच्चे के माइंड में लगें या उससे वो बच्चा कुछ भी फील कर ले। कई बार क्या होता है कि हम लोग सोचते हैं कि बच्चे को हम कुछ अ, समझाने के लिए थोड़ा सा पोक कर देते हैं। अगर हम आपको कोई कड़वी बात बोलते हैं, आपको जल्दी समझ में आता है कि मुझे ये कड़वी बात बोली गई है तो शायद ये मेरे भले के लिए है, लेकिन ये बात हमें शायद चार या पाँच दिन बाद समझ आएगी। लेकिन वो चार या पाँच दिन का जो टाइम पीरियड था, हम उस कड़वी बात को लेके पकड़ के बैठे रहेंगे। तो अगर आप अपने बच्चों को, टीचर्स जैसे हैं, तो अगर आप अपने स्टूडेंट्स को कोई ऐसी बात बोल रहे हैं जो उन्हें पोक करनी चाहिए, वो भी आप बहुत सोच समझ के बोलिए।
हाँ, क्योंकि बच्चे इतने मैच्योर नहीं होते कि वो समझ पाएँ।
नहीं होते समझ पाएँ। आपने उसको सही मोटिव से बोला, लेकिन बच्चों के माइंड में वो चीज़ क्या इम्पैक्ट कर गई, ये बात आपको नहीं पता।
हाँ, ये क्योंकि एक टीचर का मैच्योरिटी लेवल एक अलग होता है और बच्चों का समझने का लेवल बहुत ही ज़्यादा कम होता है, क्योंकि बहुत इमेच्योर होते हैं।
अलग होता है।
तो अभी तो जैसे आपने बताया कि क्या-क्या प्रॉब्लम्स हो सकती हैं और क्या-क्या फैक्टर्स हैं। अब जैसे किसी कोई अवेयर हो जाता है कि हाँ, मेरा बच्चा जो है मेंटली परेशान है, कुछ इसके साथ प्रॉब्लम है, तो उस केस में पेरेंट्स या फिर टीचर किस तरह से डील करें उस सिचुएशन के साथ?
अगर किसी को पता लग जाता है कि मेरा बच्चा मेंटली इल है, बच्चे के अंदर कुछ प्रॉब्लम है जो वो हमसे नहीं शेयर कर रहा, सबसे पहले तो आप बच्चे को खुद टाइम देने की कोशिश करें, क्योंकि हम लोग ये नहीं कहते कि आप फर्स्ट स्टेप में ही उन्हें हमारे पास ले आइए।
हम्म।
बहुत ज़रूरी है कि आप घर से ही शुरुआत करें, उन्हें खुद अपना टाइम देने की कोशिश करें, बच्चे के मन से उसकी बात निकलवाने की कोशिश करें कि उसे हुआ क्या है। उसके बाद हो सकता है वो बच्चा आपको चार या पाँच या दस बार पूछने के बाद वो बात बता दे। फिर भी बच्चा नहीं बताता है तो आप और थोड़ा सा ट्राई करिए कि बच्चा है तो आपके सामने एक बार रोए या आपसे अपनी कुछ भी फीलिंग्स शेयर करने की कोशिश करे। आफ्टर the child cries, रोने के बाद बच्चों के मन से निकल जाता है।
जी।
और साइमल्टेनियसली आप किसी अच्छे काउंसलर को भी कंसल्ट करिए, क्योंकि आपको नहीं पता कि आपको बच्चे के साथ कैसे रिएक्ट करना है। आप तो अपने बच्चों को दस बार पूछेंगे, ठीक है, आप पेरेंट्स के अंदर बहुत पेशेंस होती है, I agree. आप बच्चों को छः बार पूछेंगे, बेटा क्या हुआ, प्यार से बता दो, बेटा बता दो, बेटा बता दो। एक टाइम बाद आके पेरेंट्स भी इरिटेट हो जाते हैं, वो तो
हाँ, जैसे कि कई पेरेंट्स जो होते हैं, जो न्यूली पेरेंट्स बने होते, तो उनको नहीं एक्सपीरियंस होता।
न्यूली पेरेंट्स और पेरेंट्स भी थक जाते हैं अपने काम से, हाउसवाइफ हैं तो वो थक जाती हैं, वर्किंग वुमेन, वर्किंग मेन वो थक जाते हैं, तो वो भी अपनी इरिटेशन बच्चों पे ही निकालते हैं।
जी।
तो वो छः बार प्यार से पूछेंगे, सेवन टाइम वो क्या करेंगे, ठीक है मत बताओ, छोड़ो।
अब जब आपने बच्चे को टाइम देना है कि आप पंद्रह मिनट का पॉज़ ले लो और फिर मुझे बता देना, लेकिन लास्ट में आप उन्हें क्या बोल के गए, ठीक है मत बताओ, छोड़ो मैं जा रही हूँ। तो बच्चे को आपने वो पंद्रह मिनट का टाइम भी दिया कि वो आपको आके खुद आके बताए, लेकिन आपने लास्ट वर्ड्स क्या बोले, छोड़ो जाने दो मत बताओ। अब बच्चे के माइंड में क्या आएगा कि नेगेटिव इम्पैक्ट, मुझे बोल के भी गए कि मुझे आपको बताना है, आपसे शेयर करना है, और आपने वर्ड्स भी ऐसे यूज़ करे कि बच्चा वो बात बताने की जगह और पैनिक कर जाएगा, फिर तो कहेगा अब मैं बताता ही नहीं।
एक नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ेगा। हाँ, डर के मारे बच्चा नहीं बताएगा।
बच्चा डर के मारे या फिर ज़िद पकड़ लेगा अब मुझे नहीं बताना। बच्चे इस केस में मोस्टली ज़िद पकड़ लेते हैं, ज़िद्दी हो जाते हैं कि मुझे अब नहीं बताना।
तो इसलिए पेरेंट्स को भी थोड़ा पेशेंस रखना चाहिए,
थोड़ा नहीं बहुत, पेरेंट्स को बहुत पेशेंस रखना चाहिए क्योंकि हाँ, छोटे बच्चे हैं, वो आपकी पेशेंस को ही, आपके पेशेंस लेवल के अकॉर्डिंग ही बच्चे अपनी चीज़ें आपसे शेयर करेंगे।
बहुत पेशेंस रखना चाहिए बच्चों के केसेस में, क्योंकि पेरेंट्स ही वो फर्स्ट होते हैं जो अपने बच्चों के आगे एक एग्जाम्पल सेट करते हैं।
एग्ज़ाम्पल सेट करते हैं।
तो जो भी तो आजकल जैसे कि एक तो सबसे बड़ी प्रॉब्लम होगी कि आजकल के बच्चे जो हैं आउटडोर गेम्स नहीं खेलते हैं, सारा टाइम जो है फ़ोन में लगे रहते हैं और सारा टाइम मतलब अपना जितना भी फ्री टाइम होगा फ़ोन में गेम खेलते रहेंगे, सोशल मीडिया से कनेक्ट होने की कोशिश करेंगे। तो ऐसा क्यों होता है?
ऐसा इसलिए होता है कि हमें अ, जब हम आउटडोर गेम्स खेलते हैं तो हमारी बॉडी फिज़िकली बहुत हमें थकान महसूस होती है। हम उससे बचने के लिए अगर हमें कोई अल्टरनेटिव मिल रहा है, मैं आपको कहूँ कि आप बाहर जाके क्रिकेट खेलते हो, क्रिकेट में आप जब बाहर जाके खेलेंगे तो आपको पिच पे दौड़ना भी पड़ेगा, आपके हाथों में भी दर्द होगा, पैरों में भी दर्द होगा।
हम्म।
लेकिन अगर वही क्रिकेट गेम मैं आपको आपके फ़ोन में ला के दे दूँ तो ना आपको दौड़ना पड़ेगा, ना आपको भागना पड़ेगा, ना आपके हाथों में दर्द होगा, ना आपके पैरों में दर्द होगा।
हम्म। नहीं तो जैसे
सिर्फ आपके ये दो हाथ चलेंगे जो आपका फ़ोन पकड़े होंगे और आप इसी में अपना गेम एंजॉय करेंगे।
हम्म। बट ये ना कि जैसे पहले के जनरेशन जो थी वो सब बाहर खेलने में बिल्कुल बहुत एक्टिव रहती थी, बट इस टाइम की जनरेशन जो है जितनी भी है वो सब का जो है जो प्लेन जो डाइवर्ट हो रहा है वो सब जो जा रहे हैं इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स की तरफ जा रहे हैं। तो इसका क्या रीज़न हो सकता है कि वो बाहर जाना नहीं पसंद करते? एक तो हो गया कि वो फिज़िकली नहीं वर्क करना चाहते हैं, बट ऐसा भी होता है कि पेरेंट्स जो है घर पे नहीं रहते हैं तो अलाउ भी नहीं करते वो बाहर जाना, आजकल सोसाइटी भी वैसी नहीं है। तो कैसे उनको जो है मोटिवेट करें बाहर जाने के लिए, फिज़िकली एक्टिव रहने के लिए, क्योंकि मोबाइल की एडिक्शन इस टाइम पे बहुत अच्छी नहीं है। तो कैसे हम उनको कर सकते हैं कि मोबाइल छोड़ के मतलब कुछ फिज़िकली वर्क करें, चाहे भले बाहर ना जाएं बट घर पे कुछ फिज़िकल एक्टिविटीज़ करें, तो कैसे कर सकते हैं ये?
देखिए, पहली चीज़ तो ये कि मोबाइल और ये गैजेट्स का यूज़ बच्चों ने पेरेंट्स से ही सीखा है।
हम्म।
हमारे पहले पहले ज़माने में आप देखते होंगे कि एक घर में लैंडलाइन डॉट फ़ोन हुआ करते थे, एक घर में एक फ़ोन।
हम्म।
आजकल जितने लोग हैं घर में उतने एंड्रॉयड फ़ोन्स हैं, सबके हाथ में अपना अपना फ़ोन है।
जी।
पेरेंट्स भी अगर बच्चा देख रहा है कि मेरी मम्मी के पास उनका फ़ोन है, पापा के पास उनका फ़ोन है, दोनों का मुंह अलग अलग है, वो अपने अपने फ़ोन्स में लगे हैं, बच्चा भी वही सीखेगा। इससे बेटर आप क्या कर सकते हैं, अपने एक ही फ़ोन को यूज़ कर सकते हैं। पेरेंट्स एक ही फ़ोन यूज़ करें और अपने अपने व्हाट्सएप पे चैट करने की बजाय एक फ़ोन को किसी अपने रिलेटिव या फ्रेंड से कनेक्ट करके वीडियो कॉल के थ्रू बात करें और बच्चे की भी बात कराएं। इससे आपका फैमिली टाइम भी होगा। It is very very simple. अगर आप एक टीवी में, अपने रूम में एक टीवी है, आप उसमें मूवी देख रहे हैं, दूसरे रूम में एक और टीवी है, आप उसमें कुछ और देख रहे हैं, हर रूम में अलग अलग टीवी है।
जी।
इससे बहुत बेटर है कि आप एक ही टीवी में एक फैमिली मूवी देखें, साथ बैठ के एंजॉय करें।
जी।
तो इससे इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स का जो टाइम है या फिर वो डिवाइस का जो यूसेज है वो भी कम होगा और आपको फैमिली टाइम भी मिलेगा,
और बच्चों के भी माइंड में जो इफ़ेक्ट पड़ता है कि पेरेंट्स जो है सारा टाइम बिजी रहते हैं, वो भी पेरेंट्स को ध्यान देना चाहिए।
वो भी कम होगा।
तो एट the and मैं आपसे ये पूछना चाहूँगा कि आप कोई मैसेज देना चाहेंगी पेरेंट्स को, टीचर्स को, या फिर इवन जो बच्चे हैं उनको आप कुछ मैसेज देना चाहेंगी?
पेरेंट्स, टीचर्स और बच्चों के लिए सिर्फ मेरा यही मैसेज है कि अपनी mental health को हम खुद ही ठीक कर सकते हैं। अगर हमें पता है कि हम फिज़िकली फ़िट हैं, हम हेल्दी डाइट ले रहे हैं, तो हमें अपनी mental health को भी फ़िट करना है, जिसके लिए हम अपने साथ अपनी बॉडी के अकॉर्डिंग जो भी हमें समझ में आता है, कुछ योगा, कुछ एक्सरसाइजेज़, एक हेल्दी एनवायरनमेंट, एक हेल्दी बिहेवियर अपनी फैमिली में, वो भी बहुत ज़रूरी है। तो अपनी फैमिली में being a parent and a child, आपको अपनी फैमिली में बहुत ज़रूरी है कि आप एक हेल्दी एनवायरनमेंट रखें।
और पेरेंट्स के लिए अगर आप कुछ स्पेसिफिक बोलना चाहें कि कैसे जो न्यूली पेरेंट्स हों या फिर क्या उनके लिए कुछ मैसेज देना चाहेंगी?
पेरेंट्स के लिए स्पेसिफिकली यही मैसेज है that you have to be present for your child every time. Your child is your priority. बच्चा आपकी प्रायोरिटी है, जब भी वो आपके पास आए आप उसके लिए सामने खड़े हों।
हाँ।
आप उसको ये ना कहें कि पाँच मिनट रुक जाओ।
वरना फिर you know बाद में फिर जब पे बच्चा बड़ा हो जाता है तो फिर वो भी फिर इसी तरह से डील करता है पेरेंट्स को।
बच्चा इग्नोर ना फील करे, वो भी यही वो भी यही पैटर्न सीखेगा,
इनफैक्ट हर किसी को वो इसी तरह से डील करता है।
डील करेगा, वो भी यही चीज़ सीखेगा। बच्चा इग्नोर ना फील करे और अ, आप बच्चे को ये ना लगे कि मेरे पेरेंट्स मेरे लिए हैं ही नहीं। You should be there for your child every time and in fact a quite a simple hug is very important. आपका बच्चा आपको आके रोज़ हग करे और ये सोचे कि पेरेंट्स मुझे हग नहीं करते, इससे पहले आप जाके अपने बच्चे को हग कर लीजिए। इस चीज़ का वेट मत करिए कि बच्चा आपको आके हग करेगा। आपके एक छोटे से हग से बच्चे को क्या पॉजिटिविटी मिल सकती है ये आपको भी नहीं पता।
एक छोटा सा हग, एक छोटी सी स्माइल, एक मोटिवेट करना, तो ये सब चीज़ें बच्चों के लिए बहुत।
सिर्फ इतना ही कह देना कि बेटा मैं तुम्हारे लिए हूँ, I am there for you, यही बच्चों के लिए बहुत बड़ी चीज़ है।
ओके, तो thank you so much Aastha ji.
Thank you so much.
Thank you everyone.